ओम नमो भग्वते वाशुदे वाए नम जैस्री कृष्णा आज योगिनी एकादसी के दिन आये सुनते हैं एकादसी ब्रत कथा इस कथा को सुनने मात्र से घर में आई हुई परिसान्यों से मुक्ती मिलती है कथा धन का भंडार भरता है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी तो इसे लाइक करके हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें कथा सुरू होने से पहले कमेंट में लिख दीजिए जै एकादसी माता और जुन ने कहा हेत्र लोकी नाथ मैंने जेश्ट माह के सुक्ल पच की निरजला एकादसी की कथा सुनी अब आप कृपा करके आशार माह के कृष्ण पच की एकादसी की कथा सुनाईए इस एकादसी का नाम तथा महात में क्या है सो अब मुझे विस्तार पुरुवक बताए श्री कृष्ण ने कहा हे पांडू पुत्र आशार माह के कृष्ण पच की एकादसी का नाम योगिनी एकादसी है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं यह ब्रत इस लोक में भोग तथा परलोक में मुक्ती देने वाला है हे अरजुन यह एकादसी तीनों लोकों में प्रसिद्ध है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ट हो जाते हैं तुम्हें मैं पुरार में कही हुई कथा सुनाता हूँ ध्यान पुरुवक स्रवर करो कुबेर नाम का एक राजा अलकापुरी नाम की नगरी में राज्य करता था वह सिवभक था उनका हे माली नामक एक यच्छ सेवक था जो पूजा के लिए फूल लाया करता था हे माली की विशालाच्छी नाम की अतिसुन्दर इस्त्री थी एक दिन वह मान सरोवर से पुष्प लेकर आया किन्तु कामा सक्त होने के कारण पुष्पो पर रख कर अपनी इस्त्री के साथ रमर करने लगा इस भोग विलास में दोपहर हो गई ये माली की राह देखते देखते जब राजा कुवेर को दोपहर हो गई तो उसने क्रोज पुर्वक अपने सेवकों को आग्या दी की तुम लोग जाकर पता लगाओ की हे माली अभी तक पुष्प लेकर केव नहीं आया जब सेवकों ने उसका पता लगा लिया तो राजा के पास जाकर बताया हे राजन वह हेम माली अपनी इस्त्री के साथ रमर कर रहा है इस बात को सुन राजा कुबेर ने हेम माली को बुलाने की आग्या दी दर से कापता हुआ हेम माली राजा के सामने उपस्थित हुआ उसे देखकर कुबेर को अतियंत क्रोधाया और उसके होट फरफ़ाने लगे राजा ने कहा अरे अधम तुने मेरे परम पुज्यनी देवों के भी देव भगवान सिव जी का अपमान किया है मैं तुझे स्राप देता हूँ कि तुई इस्त्री के बियोग में तडपे और मृत्यू लोक में जाकर कोड़ी का जीवन व्यतीत करे कुबेर के स्राप से वह तच्छड स्वर्ग से पिर्थवी पर आगिरा और कोड़ी हो गया उसकी इस्त्री भी उससे बिछड गई मृत्यू लोक में आकर उसने अनेक भयंकर कष्ट भोगें किन्तु सिव की क्रिपा से उसकी बुद्धी मलीन न हुई और उसे पूर्व जन्म की भी सुध रही अनेक कष्टों को भोगता हुआ तथा आपने पूर्व जन्मों के कुकर्मों को याद करता हुआ वह हिमाले परवत की तरफ चल पड़ा चलते चलते वह मारकंडे रिशी के आश्रम में जा पहुचा वह रिशी अतियंत ब्रिध तपस्वी थे वह दूसरे ब्रह्म के समान प्रतीत हो रहे थे और उनका वह आश्रम ब्रह्मा की सभा के समान सोभा दे रहा था रिशी को देखकर हेम माली वहां गया और उन्हें प्रडाम करके उनके चड़ों में घिर पड़ा हेम माली को देखकर मारकंडे रिशी ने कहा तुने कौन से निक्त्रिष्ट कर्म किये हैं जिससे तु कोड़ी हुआ और भयानक कस्त भोग रहा है महर्शी की बात सुनकर हेम माली बोला हे मुनिस्लेश मैं राजा कुवेर का अनुचर था मेरा नाम हेम माली है मैं प्रती दिन मान सरोवर से फुल लाकर सीव पूजा के समय कुवेर को दिया करता था एक दिन पतनी सहवास के सुख में फस जाने के कारण मुझे समय का घ्यान ही नहीं रहा और दो पहर तक पूस्व नव पहुच सका तब उन्धों ने मुझे स्राप दिया कि तु अपनी इस्त्री का वियोग और नित्र लोग में जाकर कोरी बनकर दुख हो इस कारण मैं कोरी हो गया हूँ कथा प्रित्वी पराकर भयंकर कष्ट भोग रहा हूँ अतह त्रिपा करके आप कोई ऐसा उपाय बतलाएं जिससे मेरी मुक्ती हो मारकंडे रिशी ने कहा हे हे माली तुने मेरे सम्मुक सत्य बचन कहे हैं इसलिए मैं तेरे उद्धार के लिए एक ब्रत बताता हो यदि तु आसार माह के क्रिश्न पच्छ की योगनी नामक एकादसी का बिधान पुर्वक ब्रत करेगा तो तेरे सभी पाप नश्ठ हो जाएंगे महर्शी के बचन सुन ये माली अतिप्रसन हुआ और उनके बचनों के अनुसार योगनी एकादसी का बिधान पुर्वक ब्रत करने लगा इस ब्रत के प्रभाव से अपने पुराने स्वरूप में आ गया और अपनी इस्त्री के साथ सुख पुर्वक रहने लगा ही राजन इस योगनी एकादसी की कथा का फल 88 सहस्त्र ब्रामडों को भोजन कराने के बराबर है इसके ब्रत से सभी पाप नश्ठ हो जाते हैं और अंत में मोच्प्राप्त करके प्राडी स्वर्व का अधिकारी बनता है मनुष्य को पूजायादी धर्म में आलसया प्रमाद नहीं करना चाहिए अपी तु मन को सयम में रखकर सदय भगवान की सेवा में तकपर रहना चाहिए एकादसी के दिन इन तीन मंत्रों का अवस्य करें जब धन बैभाव की प्राप्ती के लिए जपें ए मंत्र ओम हिरीम हिरीम स्री लच्मी वाशुदेवाय नम घर परिवार में शुक शांती के लिए जपें यह मंत्र ओम नम भगवते वाशुदेवाय परिसान्यों से बसने के लिए जपें यह मंत्र ओम नाराय अराय नम प्रेम से बोलिये श्री विश्रू भगवाने की जये चर फिजड़ां की जये आराय वे जाराबाय वे वे जपें यह मंत्र लिए जाराय जब गढ़ें जवाने की जाराणिवार वे जवाने का यह मंत्र